साथियों, आज का टॉपिक है कि अगर आपको अपने कंप्यूटर या laptop में किसी अदर Font को इंस्टॉल करना है अपनी मर्ज़ी का, तो वो आप कैसे इंस्टॉल कर पाएंगे। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप किसी भी Font को कहां से और कैसे Download करेंगे, इसके बाद इंस्टॉल कैसे करेंगे और उसका आप यूज़ कैसे कर पाएंगे। सो लेट्स स्टार्ट. तो मैंने अपने computer में कई सारे Font install किए हुए हैं, उनमें से मैं आपको एक दो का डेमो देकर दिखाता हूँ। फॉर एग्जांपल, हमने यहाँ पर अपना नाम टाइप किया सत्यम साहू। तो अगर मैं इस पर अप्लाई करना चाहूँ Font, तो जो मिलते हैं माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की तरफ से, वो लिस्ट आप लोगों को यहाँ पर दिखाई दे रही है। बट अगर आपको अपनी मर्जी का Font इस लिस्ट में ऐड करना है जिसका आप यूज़ करना चाहते हैं अपने डॉक्यूमेंट में, तो आप कैसे करेंगे, स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो मैंने आज ही एक Font install किया हुआ है सनसेट पॉइंट टू, एंड मैंने एंटर की हिट की तो आप देखिए जो ये Font है कितना ऑसम लग रहा है और इस टेक्स्ट पे अप्लाई हो चुका है। तो आप, आप भी कैसे कर पाएंगे, आइए देखते हैं। तो करना क्या है आपको, सबसे पहले ब्राउज़र, देन आपको सर्च करना है Font Download स्टाइलिश, ठीक, डाउनलोड स्टाइलिश, और एंटर की हिट कर देनी है। एंटर करते ही आपके सामने कई सारी वेबसाइट्स ओपन हो जाएंगी। आप किसी भी वेबसाइट पर जाकर अपनी मर्जी का Font सेलेक्ट कर सकते हैं, बट Font को Download और इंस्टॉल करने का प्रोसेस सेम होने वाला है। तो हमने यहाँ पर इस पहली वेबसाइट को ओपन करने के लिए इस यूआरएल पर क्लिक, तो कुछ इस टाइप से वेब पेज ओपन हो जाएगा जहाँ पे डिफरेंट टाइप के Font स्टाइल और उसके सामने Download का ऑप्शन दिया गया है। और अगर आपको देखने हैं तो आप यहाँ पर टू थ्री फोर पे क्लिक करते रहिए, अलग-अलग Font स्टाइल यहाँ पर आते जाएंगे। फॉर एग्जांपल, मुझे अपने computer में एनी डोर इस Font को इंस्टॉल करना है, तो मैं क्या करूँगा, इसके सामने जो Download बटन दिया गया है इस पर क्लिक करूँगा। तो हमने इस पर क्लिक कर दिया है। इस पर क्लिक करते ही आपको इस फाइल को सेव करने, कर लेना है, यानी कि जो ये फाइल है ये आपके computer में Download हो जाएगी। अब यहाँ पर Download हो रही है, कुछ सेकेंड में ये फाइल Download हो जाएगी। देन आपको जाना है अपने Download वाले शॉर्टकट में, ठीक है, एंड जो आपने फाइल Download किया है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगी। यहाँ पर लिख के आ चुका है एनी डोर, क्योंकि हमने इसी फाइल को Download किया था। तो सिंपली आपको उसी जिप फाइल पे राइट क्लिक करना है, मिलेगा ऑप्शन एक्सट्रैक्ट फाइल्स का, इस पर क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक करते ही आपसे पूछेगा कि आप इस फाइल को किस लोकेशन पर एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं। तो अगर आप चाहें तो आप चेंज कर सकते हैं। मैं यहाँ पर ओके पर क्लिक करूँगा तो जो ये फाइल है वो इसी फोल्डर के अंदर इसी लोकेशन पर एक्सट्रैक्ट हो जाएगी और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो ये फाइल है एक्सट्रैक्ट हो चुकी है। तो सिंपली आपको इस फोल्डर को ओपन करना है और आपको यहाँ पर T T F true type file को देखना है। तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा जिसमें font लिखा हो उसी, उसी पे आपको डबल क्लिक करना है। तो हमने डबल क्लिक कर दिया है एंड मिलेगा ऑप्शन इंस्टॉल का। तो जो font है ये इंस्टॉल हो रहा है और ये इंस्टॉल भी हो चुका है क्योंकि जो इंस्टॉल का ऑप्शन है, बटन है, वो डिसेबल हो चुका है। अब बात ये आती है कि आपको यूज़ कैसे करना है। तो सिंपली आप लोगों को जिस भी प्लेटफॉर्म पे, चाहे वो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस हो या वर्ड हो या एक्सेल हो, जहाँ पर भी यूज़ करना है सिंपली वहाँ पे आना है और आपको सबसे पहले यहाँ से Font को सेलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ एनी डोर, ठीक है। अगर सक्सेसफुली Font आपके computer या laptop में इंस्टॉल हो गया होगा तो ये आपको ऑटोमेटिकली सजेशन देने लगेगा। तो अब मैं जो भी यहाँ पर टाइप करूँगा वो एनी डोर Font स्टाइल में होगा। मैंने यहाँ पर टाइप किया, वन मिनट, एनी डोर, ठीक। मैंने इसका थोड़ा Font साइज इंक्रीज कर लेता हूँ यहाँ से ताकि आप लोग लगे। मैंने यहाँ पर लिखा सत्यम साहू। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो Font हमने डाउनलोड किया था वही Font सक्सेसफुली हम लोग यहाँ पर यूज़ कर पा रहे हैं। मैं आपको एक्सेल में भी करके दिखाता हूँ ताकि आपके मन में कोई डाउट ना रह जाए। तो हमने यहाँ से एक्सेल ओपन कर लिया है। देन इसके बाद मैं यहाँ पर एनी डोर इसी Font को यूज़ कर लेता हूँ। तो एनी डोर मैंने एंटर किया और मैं यहाँ पर जो भी टाइप करूँगा वो एनी Font, Font स्टाइल में हमको दिखाई देगा। तो हमने यहाँ पर लिखा सत्यम साहू। तो मुझे आशा है कि आपको समझ में आया होगा कि अपने computer या laptop में किसी भी Font को कैसे डाउनलोड और इंस्टॉल करते हैं। अगर आप लोगों को ये जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे वीडियोस आप मिस ना कर सकें। सो गाइस, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you friends.